आज के इस वीडियों बात करते हैं बलड की क्वालिटी को इंप्रूब करने के लिए क्या किया जाए कौन सी दवा लिया जाए और उसके पहले समझ लेते हैं कि जो बलड की क्वालिटी है कैसे उसको पता करते हैं और कैसे पता चले कि बलड की क्वालिटी जो है अच्छी नह प्रमुख काम है रख्त की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए तभी स्वास्त रहेंगे क्योंकि तभी आकशीजन और भोज़पदात पुरे सरीर में डिस्टिबियूट होगा Unfortunately, कुछ लोगों का जो blood की quality है, वो अच्छी नहीं होती है इस वज़े से कई बिमारियां उपन होती हैं शरीरों तो देखें, जो नार्मल हिमोगलोबीन है, वो 13-15 ग्राम पर 100 ml यानि अगर आप 100 ml blood लेते हैं, तो उसमें नार्मल हिमोगलोबीन 13-15 के आसपास होनी चाहिए और MCH की बात करें, तो MCH 27-32 होना चाहिए, पीकोग्राम पर RBC यानि 1 RBC में 27-32 के रेंज में होना चाहिए MCH और MCH की बात करें, तो 32 से लेकर 36 परसंट तक होना चाहिए तो जिनका भी हिमोगलोबीन कम हो जाए, या फिर MCH कम हो जाए, या फिर MCHC कम हो जाए उनके blood की quality कम तर मानी जाएगी तो blood की quality अगर कम तर है, तो पुरे सरीर में oxygen, भोज़पदाप, ठीक से और संतलिक तरीके से नहीं पहुचेंगे तो इस तरह से कई बिमारियां उत्पन होंगी, कैसे बिमारियां उत्पन होंगी इसको समझ लेते हैं तो दिखें, अगर low oxygen है, तो क्या होगा, low energy, यहनि शरीर में energy क्या होगी, कम होगी और कम energy है, तो ठकान लगी रहेगी, हमेशा थोड़ा से ही काम कर देते हैं, तो ठकान लग जाती है, सांस फूलने लगती है इसी तरीके की कई symptoms आते हैं, और उसके सांसाथ, बॉड़ी की जो metabolism है, बॉड़ी की metabolism वो भी कमतर हो जाएगी और बॉड़ी की metabolism अगर कमतर हो गई, तो physiological disturbance क्रियेट होगा और कई metabolic disorder उत्पन करेगा, तो जिनके भी blood की quality low है, होमेपैथिक की बहतरी इन दवा ले सकते हैं, जो की blood की quality को improve करता है फोमेपैथिक treatment के अगर बात करें, तो पहली दवा है, arsenic album 30 पाउर की, इसकी आप सुबह लेजे, सुबह चारबूर जीप पर arsenic album 30, सुबह चारबूर जीप पर लेजे, और दूसरी दवा है, फिरम फास फिरम फास टबलेट आता है, 3x power के लेजे, इसका चार टबलेट, चार चार टबलेट जीप पर लेजे, दो पहर और साम को, दो पहर और साम को चार टबलेट जीप पर लेजे, और तीसरी दवा है, चाइना क्यों, इसको साथ में, चाइना बोलते हैं, इसका पूरा नाम है सिंकोना फिसनेलिस, इसका मदर टिंचर ले लेजे, 20-20 बूंद, हाफ कप पानी में, पानी में घोल कर तीन बाल लेजे, इन तीनों दवाओं से जो ब्लड की क्वालिटी हो, इंप्रूब होगी, और आपको जो इनीमिया, ठकान, जैसी और कई सिंटम्स जो प्रोडूस हो रहे हैं, उन सबसे निजात मिलेगी, तो इस तरह से आप ब्लड की क्वालिटी को इंप्रूब करके, हेल्थ को अच्छा बना सकते हैं, तो इस तरह से यह तीन बेहतरीन दवाइयां हैं, जो कि किसी भी होमेपैथिक मेंट का इस्टोर पर मिल सकती हैं, तो आप इन सब का यूज कर सकते हैं, और अगर आपको पर यह नम्मर है, और इस पर जो साम पांच से साथ के वीज करें हैं, तो ठीक से बात हो पाएगी, और आपके जो बिमारी है, उसमें बेहतर ट्रिट्मेंट दिया जा सकता है,